तो दूसरे वीडियो में बात करने वाले विप्रो शहर के बारे में और विप्रो में आपको और भी ज़्यादा यहाँ पर इंटेंसिफाइड फॉर देखने को मिल सकता है। उसके पीछे का रीज़न क्या है? उसके पीछे का एक ही रीज़न है और वह है इन्फोसिस के रिजल्ट्स। क्योंकि जो इन्फोसिस की अगर हम रिजल्ट्स की बात करें तो इन्फोसिस के रिजल्ट में हमें क्वार्टर वाटर इतना कुछ खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला और प्रॉफिट में तो क्वार्टर क्वार्टर में डीप भी देखने को मिल रहा है। तो ये एक रीज़न है जिसकी वजह से मार्केट के अंदर भी प्रेशर देखने को मिल सकता है। क्योंकि इन्फोसिस हमारे इंडेक्स में खुद मतलब जो निफ्टी 50 है उसमें प्लस जो IT index है उसमें भी सबसे ज़्यादा वेटेज यहाँ पे रखता है और अपने इनबॉक्स में वेटेज IT index का भी उतना ही है। तो इसीलिए अगर हम देखें तो मंडे के दिन आपको सारे के सारे आर्टिस्ट बॉक्स में बड़ा सा फॉल भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, ऐसी यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस रखी जा रही है। क्यों? क्योंकि कंपनी ने यहाँ पर क्या किया है, जो कॉटन क्वार्टर के एस्टीमेट रहते हैं उनको बड़े मार्जिन के साथ यहाँ पर मिस किया है। ठीक है, ये इन्फोसिस की बात कर रहे हैं। प्लस तो अगर हम टीसीएस की बात करें तो टीसीएस के भी जो रिजल्ट हमने देखे थे यहाँ पर रिजल्ट उतना कुछ खास नहीं थे, मार्केट के अंदर कोई भी रिएक्शन नहीं था। ठीक है, ग्रोथ तो डेफिनेटली हमें देखने को मिली है, लेकिन कोई ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं है और ज़्यादा गिरावट भी वहाँ पर नहीं हुई है, एकदम फ्लैट ही वहाँ पर हमें मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि जो स्टॉक्स का रिजल्ट बाकी होता है हमें वहाँ पर ज़्यादा प्रेशर देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल विप्रो हो गया, एच सी एल टेक गया, तो इन सारी कंपनीज में आपको ज़्यादा यहाँ पर दस इंटेंसिफाइड फॉर देखने को मिल सकता है। तो हमारा काम क्या है, हम हमेशा लेवल्स को फॉलो करते हैं। अभी जो लेवल है दोस्तों आपके सामने निकल कर आ रहा है वो है 550 का। ठीक है, अगर ये स्टॉक 550 के नीचे ब्रेक डाउन देता है तो डाउन साइड में पहला टारगेट होगा आपका 530 और 530 के नीचे निकलता है तो आपको 525 का जो मेजर सपोर्ट है वहां तक ये स्टॉक ट्रैक होता हुआ देखने को मिल सकता है। एक चीज आपको ध्यान में रखनी होगी, 525 का ब्रेकडाउन आया तो डाउन साइड में सीधा 25 पॉइंट का एक और बड़ा गैप है और ये स्टॉक सीधा पाँच सौ रुपये तक डेक हो सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखकर यहाँ पर चलने की। विप्रो के रिजल्ट शायद से आखिर में यहाँ पर आने वाले IT field में, तो इसलिए थोड़ा सा प्रयास है यहाँ पर विप्रो के अंदर हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो हमारा दोस्तों यहाँ पर ओवरव्यू क्या है कि अगर मार्केट थोड़ा सा भी यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, ये बड़ा सा फॉल है। ठीक है, ये पैराबोलिक मुझे लगता है, तो हमें पैराबोलिक मूव में शॉर्ट सेलिंग नहीं माननी, हमें सिर्फ एक चीज़ ढूंढनी है कि अभी ये जो पैराबोलिक मोड़ आया है उसमें अगर इंट्राडे में विप्रो एक बड़ा सा गैप ओपनिंग देता है तो हमें वहां पर कुछ सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। ठीक है, अभी कैसे वो मैं आपको समझा देता हूँ। इसके लिए मैं पाँच मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करूंगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग कब मारेंगे? तो अगर विप्रो हमें क्या करता है, विप्रो हमें यहाँ कहीं पर जो आज का ये हाई लगा है ऑलमोस्ट अनंत पाँच सौ चौवन, तो यहाँ कहीं पर अगर ओपनिंग देता है, ठीक है, पाँच लाख बासठ हजार पाँच सौ तिरसठ के आसपास की ओपनिंग देता है और पाँच सौ चौसठ से रिजेक्शन देते हैं, तो हम यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग मारेंगे। पहला टारगेट हमारा रहेगा पाँच लाख उनसठ हजार पाँच सौ पचास, सेकंड हमारा रहेगा पाँच सौ छप्पन और उसके नीचे हमें पाँच सौ पचास तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। विप्रो फ्रंट तो ये हमारा ओवर भी रहेगा आने वाले मंडे के लिए। तो दूसरी ओर हम यही करते, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर लेना।